नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। जो आज देखने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। यहाँ पर BA 2nd Semester वालों के लिए हिस्ट्री का लेक्चर नंबर कौन सा हो जाएगा, ये लेक्चर नंबर जो रहने वाला है वो यहाँ पर देखने वाले हैं 30, ठीक है। इससे पहले 29 आपको मैंने दे रखे हैं, अगर नहीं देखे हैं तो बिल्कुल देख लेना, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं और एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। अगर आप सिर्फ देख ही लोगे तो सारे के सारे आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। सिर्फ देखने देखने से आपको याद हो जाएंगे। बहुत सारी ट्रिकों के अनुसार मैं आपको याद कराते रहता हूं। तो बढ़ते हैं फटाफट। आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो रहने वाला है 30, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम देखने वाले हैं। यूनिट नंबर जो हमारी हो जाएगी वो हो जाएगी यूनिट नंबर 7। इससे पहले 6 यूनिट हमने कवर कर रखी है, नहीं देखी है तो बिल्कुल देख लेना। हमारी साइट पे भी आके देख सकते हो, नीचे यहाँ पर आपको लिख के आ रही है, ये सारे नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो आप, ठीक है, जो भी चाहो। और हाल ही में जो पैट का एग्जाम होने वाला है, ठीक है, उसका आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे सारे के सारे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो आप कहाँ डाउनलोड करेंगे, W W W paper hacker dot in पे जाएंगे, आपको एक बटन मिल जाएगा पैट का, उसमें जाइएगा और आप बिल्कुल आराम से बिल्कुल free of cost practice set वहां पे लगा सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो होगा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखो। क्वेश्चन कह रहा है मुगल वास्तुकला। क्या मुगल वास्तुकला, जो मुगल, मुगल काल स्टार्ट हुआ था, कब स्टार्ट हुआ था, सब कुछ पढ़ा रखा है मैंने। 15 और 26 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, जिसने इब्राहिम मतलब बाबर ने इब्राहिम लोदी को क्या हुआ था, हराया था और मुगल वंश की क्या डाली थी, नींव डाली थी। सब कुछ मैंने आपको पढ़ा रखा है। तो बात करते हैं मुगल वास्तुकला के उत्कृष्ट स्मारकों का वर्णन कीजिए। जो मुगल वास्तुकला है उसमें स्मारक जो हैं, ठीक है, फेमस स्मारक हमने देखे थे, उनके बारे में आपको बताना है, कितने बताना है ये भी आपको एग्जाम में दे रखा होगा। इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है कि मुगल काल के 4 स्मारकों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो हम कितना देखेंगे, ओनली 4 को ही देखने वाले हैं। क्वेश्चन इसी प्रकार से आपके एग्जाम में बनने वाला है। तो बढ़ते हैं। सबसे पहले उत्तर मैंने आपको बता रखा है कि हम कैसे बनाते हैं। एग्जाम में जब हम जाएंगे तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे उत्तर। उत्तर के बाद क्या बनाएंगे, एक बॉक्स बनाएंगे, ठीक है, एक बॉक्स बनाएंगे जिसमें मुगल काल के, जिसमें मुगल जो, जिसमें मुगल काल के सारे के सारे जितने भी हमारे रहे हैं, इसके आपको मैंने ट्रिक बता रखी है। कौन सी होती है, भाज सब, ठीक है, कौन सी होती है, भाज सब। ये मैंने एक ट्रिक बता रखी है साथ की साथ, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और बहादुर शाह जफर, ठीक है। तो ये सारे के सारे हम यहां पर पहले लिख देंगे। उसके बाद में जो भी आपको कुछ कंफर्म है वो यहां पर लिख दीजिएगा, ठीक है, जो कि आपका एग्जामिनर जो है वो देखकर समझ जाए कि हाँ बच्चे ने कुछ ना कुछ पढ़ रखा है। उसके बाद हम थ्योरी लिखना यहां से स्टार्ट कर देंगे। तो थ्योरी में क्या लिखेंगे आप देख सकते हो, मुगल वास्तुकला के उत्कृष्ट स्मारकों का क्या करना है, संक्षिप्त वर्णन करना है, ठीक है। तो बात करते हैं, पहला हम देख लेते हैं जो हो जाता है ताजमहल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हमारा ये रहने वाला है। ये आगरा में, आपको कहां पता है कि ये कहां पर है, आगरा में। बहुत ही इंपॉर्टेंट, आ, मतलब जो ताजमहल है वो कहां पर है, आगरा में स्थित है। तो आगरा में यमुना नदी के किनारे 18 फुट ऊंचे चबूतरे पर स्थित एक भव्य स्मारक है। कितने फुट ऊंचे पे है, 18 फीट ऊंचे पर यह भव्य स्मारक बना रहा, बनाया गया है। बात करते हैं सफेद संगमरमर से निर्मित, इस स्मारक के चारों कोनों पर चार आकर्षक मीनारें हैं। कितनी है? चार कोनों पर चार आकर्षक मीनारें यहां पर आपको देखने को मिल जाती हैं। ताजमहल के अंदर एक ऊंचे चबूतरे पर मुमताज महल का मकबरा निर्मित है। अब यहां पर एक ऊंचा चबूतरा है जो कहां पर है? बीच में है। कह सकते हैं ताजमहल के अंदर एक ऊंचे चबूतरे पर जो 18 फीट ही ऊंचा है उस पर मुमताज महल का मकबरा निर्मित है, जिसके ऊपर सुंदर अड़ाई, सुंदर कैसा है? जड़ाई कहते हैं ना, सुंदर जड़ाई वगैरह जो होती है, ठीक है, वो सुंदर जड़ाई और नक्काशी की गई है। उस पर क्या है? सुंदर जड़ाई की गई है, जो छोटे छोटे पत्थर वगैरह आते हैं उनकी जड़ाई की गई है और नक्काशियां वगैरह देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। फिर दे रखा है इमारत का गुंबद अत्यधिक आकर्षक है। इस इमारत को शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल की स्मृति में बनवाया था, ये तो आपको पता ही है। बात करते हैं इसकी गणना विश्व के आश्चर्यों में से की जाती है, है ना, विश्व के आश्चर्य में की जाती है। बहुत मतलब देश विदेश के लोग यहां पर क्या आते हैं? घूमने आते हैं। बात करते हैं आगे, नेक्स्ट देखने को मिलता है हुमायूं का मकबरा, ठीक है। कहां पर? हुमायूं का मकबरा जो कहां पर स्थित है? आपको पता है दिल्ली में स्थित है। कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। तो बात करते हैं यह मकबरा, यह जो है अकबर के शासनकाल में बनी सर्वप्रथम इमारत है। मैंने आपको बताया था भाज सब कौन? बाबर, हुमायूं, ठीक है। हुमायूं के बाद कौन आएगा? अकबर। हुमायूं के मरने के बाद किसका शासनकाल आएगा? अकबर का शासनकाल आएगा। और यहां पर बात करते हैं अकबर के शासनकाल में हुमायूं का मकबरा बनेगा, ठीक है। तो बात करते हैं बनी सर्वप्रथम इमारत है। इस इमारत की अकबर की सौतेली मां, देखो यहां पर अकबर की सौतेली मां होती है जिसका नाम होता है हाजी बेगम। कौन? हाजी बेगम। कैसे याद करेंगे कि हुमायूं का मकबरा हाजी बेगम ने बनवाया था। तो बात करते हैं यहां पर छुपा हुआ देखने को मिलेगा मां हुमायूं। हुमायूं मतलब क्या है? एक बच्चा है, है ना। मां यू मतलब मां को पुकार रहा है कौन? बच्चा। और यहां पर देखने को मिलेगा हाजी, हाजी मतलब कोई पिता और बेगम मतलब क्या हो जाती है? माता। तो यहां पर बेगम, सॉरी यहां पर हो जाते हैं तुम्हारे पिता, यहां पर माता और यहां पर बेटा। तो बिल्कुल आपको याद रहेगा कि हाजी बेगम ने दिल्ली में बनवाया था किसका मकबरा? हुमायूं का मकबरा, जो किसकी सौतेली मां थी? अकबर की सौतेली मां हो जाती हैं। बिल्कुल आपको याद हो गया। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसे निर्मित करने के लिए फारसी कलाकार मीर मिर्जा गियास, ध्यान रखना कौन थे? मीर मिर्जा गियास की सेवाएं प्राप्त की गई थी। तो कह सकते हैं इसके जो फारसी कलाकार हो जाते हैं वो मीर्जा, कौन थे? मीर मिर्जा गियास की सेवाएं प्राप्त की गई थी। इस इमारत पर फारसी।
काल का स्पष्ट प्रभाव दिखाई देता है। ये जो इमारत है हुमायूं की, इस पर जो फारसी हो जाते हैं उनका प्रभाव स्पष्ट दिखाई यहां पर देखने को मिलता है। तो बात करते हैं, यह मुगल काल में निर्मित भव्य इमारत में से एक है। इस इमारत के ऊपर बने ल, बने लंबी गर्दन वाले गुंबद विशेष रूप से आकर्षित हैं। ये सबसे भव्य हो जाता है मुगल काल की इमारत, ठीक है, ये भी आपको याद होना चाहिए। बात करते हैं वास्तुकला की दृष्टि से हुमायूं के मकबरे की, हुमायूं के मकबरे की समानता किससे? समरकंद में निर्मित तिमूर के मकबरे या बीबी खानम के मकबरे से की जाती है। किसकी? हुमायूं के मकबरे की जो तुलना है, क्योंकि भव्य है तो इसकी तुलना जो की जाती है वो समता समरकंद के निर्मित, समता समरकंद में निर्मित एक तिमूर के मकबरे या फिर बीबी खानम का जो मकबरा है उससे की जाती है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो, तीसरी जो इमारत हमारी हो जाती है वह हो जाती है अकबर का मकबरा। किसका? अकबर का मकबरा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अकबर का मकबरा कौन बनवाएगा? वो बनवाएगा इसका बेटा कौन? सलीम। सलीम को ही क्या कहते हैं? जहांगीर कहा जाता है। तो अकबर का मकबरा यह जहांगीर के समय निर्मित सर्वप्रथम इमारत है। इस इमारत का निर्माण आगरा के निकट सिकंदरा में करवाया था। तो ध्यान रखना, इसका जो निर्माण करा गया था, अकबर का मकबरा कहां पे है? तो सिकंदराबाद में है। यह बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। इसकी योजना अकबर ने बनाई थी, इसकी योजना जो थी वो अकबर ने ही बनाई थी, मगर परंतु इसे साकार रूप शाहजहां के द्वारा, सॉरी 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 किसके? जहांगीर के द्वारा, किसके? जहांगीर, इसका बेटा था सलीम, जहांगीर के द्वारा प्रदान किया गया। अकबर ने तो इसकी योजना बनाई थी कि जब मैं मरूं तो मेरा मकबरा कहां बने? सिकंदराबाद में बने। मगर यह बनवाया किसने था? इनकी जो कह सकते हैं एक प्रकार से इच्छा पूरी की थी इनके बेटे जहांगीर उर्फ सलीम ने की थी, ठीक है। लगता है लगभग एक किलोमीटर की विस्तृत क्षेत्र में फैले बगीचे के मध्य भाग में इस मकबरे का निर्माण हुआ है। पांच मंजिल ऊंचे मकबरे के चार, ध्यान रखना यहां पर एक पॉइंट मिल जाता है आपके लिए, कौन सा? पांच मंजिल का मकबरा है ये, कितना है? पांच मंजिल का मकबरा है अकबर वाला। जो अकबर का मकबरा है वो कितने मंजिल है? पांच मंजिल है। के चारों कोनों पर संगमरमर के चार गुंबद हैं। यहां पर भी कितने देखने को मिलेंगे? चार गुंबद देखने को मिलते हैं। इनका विशेष, इनका विशेष द्वारा, इन, सॉरी, इनका, इसका प्रवेश द्वार दक्षिण की ओर है। प्रवेश द्वार कहां पर है? दक्षिण की ओर आपका प्रवेश द्वार यहां पर हो जाता है, ठीक है। सबसे ऊपर की मंजिल में संगमरमर से निर्मित दीवारों से घिरा एक आंगन है जिसमें अकबर के शासन की सराहना में 36 दोहे लिखे गए हैं। जो अकबर की सराहना हो जाती है उसमें कितने दोहे लिखे गए हैं? यहां पर 36 दोहे लिखे गए हैं। यह इस्लामी, हिंदू, ईसाई और बौद्ध काल का आधारित एवं इन पर आधारित एवं भव्य स्मारक यहां पर हो जाता है। कौन सा? अकबर का मकबरा जहांगीर ने बनवाया था। कहां पर? फतेहपुर, वो सॉरी सिकंदराबाद में। कहां पर? सिकंदराबाद में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखने को मिलेगा चौथा जो लास्ट हो जाता है हमारा बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा भी किसने बनवाया था? यह भी अकबर ने ही बनवाया था और यह भी कहां पर देखने को मिलेगा आपको? सिकंदरा में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, बुलंद दरवाजा कहां पे है? सिकंदराबाद में। तो बात करते हैं यहां पर अकबर द्वारा निर्मित कराई गई इमारतों में बुलंद दरवाजा को एक श्रेष्ठ कलाकृति के रूप में स्वीकार किया जाता है। अकबर ने अपनी गुजरात विजय के उपलब्ध में ऐतिहासिक स्मारक का निर्माण कराया था। यह पृथ्वी की सतह से कितना, पृथ्वी की सतह की बात कर रहे हैं, इससे कितना है? 176 फीट ऊंची इमारत है। कितनी है? 176 फीट ऊंची इमारत हो जाती है। इसमें लाल बलुआ पत्थर के साथ संगमरमर का प्रयोग किया गया है। इसका निर्माण फारसी, अरबी और भारतीय कला शैलियों के समन्वय प्रयोग के आधारित है। इस स्मारक पर किया गया नक्काशी का कार्य किसी भी दर्शक कर मन सहज की मोड़ लेता है, एक प्रकार से मन मोह लेता है। ठीक है, तो बस यहां पर हमारे चार जो हो जाते हैं, चारों की चारों स्मारक को हमने देख लिया और बहुत ही अच्छी प्रकार से डिस्कस भी किया। मेरा मानना है कि आपको सारे के सारे याद हो गए होंगे। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई स्मारकों का जो मुगल काल के स्मारक वगैरह हैं उनका वर्णन करो, तो मेरा मानना है कि आप बिल्कुल अच्छी प्रकार से लिख आओगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। और जिस किसी को आपको पैट्स का एग्जाम देना है तो बिल्कुल आपको फ्री, बिल्कुल फ्री ऑफ कोर्स कहां मिलेंगे? W W W paper hacker dot in पर आपको क्या मिलेंगे? प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे जो आप बिल्कुल फ्री ऑफ कोर्स लगा सकते हो। ठीक है, तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।